के गाइज वेलकम बैक तो माई चैनल आउट्राइड मैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और कमेंट कीजेगा और साथ ही साथ उस बैल लाइकन को प्रेस कर देना आने वाली वीडियो के सा नहीं होता तो सबसे पहली चीज जो आप ले सकते हो वह है बीट रूट यानि चुकंदर बीट रूट इस एंब्रेच विद नाच्रल आइरन, मैंगनेशियम, कॉपर, फॉस्फोरस, और वाइटमिन लाइक B1, B2, B6, B12, और वाइटमिन C इसके इतने सारे न्यूटरिंट इसके इतने सारे मिन्डरल्स और इसके रेट कलर के कारण ये आपका हेमोगलोबिन नाच्रली बूस्ट करता है और ये आपके RBC यानि रेट ब्लट सेल्स को रिजेनरेट करता है आप इसके साथ कैरेड यानि गाजर मिक्स कर सकते हो बतलब बीट रूट और गाजर का उस एक साथ ले सकते हो क्योंकि गाजर में beta-carotene compound होता है जो आपके hemoglobin को naturally boost करता है और इसके अंदर आपको vitamin A, vitamin C, vitamin K और potassium भी मिल जाता है अब बात आती है दूसरी चीज़ की जो है spinach यानी पालक बच्पन से हमसा पॉपबर को देखकर बड़े हुए है कि जब भी वो कोई problem में होता था can निकाला, पालक खाई और strong हो गया मगर इसके पीछे basic science है नहीं समझे, वो अपनी body में nutrients डाल रहा था जैसे कि पालक में anti-inflammatory properties है यह आपकी bone health को अच्छा करता है और आप यह blood pressure को कम करता है सबसे जरूरी चीज यह आपकी iron की requirement को पूरा करता है इसके half cup में 3.2 mg iron होता है जो कि 20% है आपकी body की requirement का तो सोचो कितना कमाल का है पालक अब यहाँ एक चोटी सी trick है अगर आप पालक के साथ vitamin C जरूर supplement के तोर पर consume करो वो आपकी body को help करता है वो iron जो पालक में है आपकी body consume करने में तीसरी और आखरी चीज है dates यानि खजूर रोज 2 या 3 खजूर खाने से आपका hemoglobin तो बढ़ता है in fact dates आपकी bone health को भी अच्छा करती है और आपका testosterone भी boost करता है मैंने पूरी separate video बनाई हुई है dates पे अब वो check कर सकते हैं मेरे channel पे और workout करना भी जरूरी है guys as I always say stay healthy, stay fit